तेरा वचन मेरे पाँव के लिए दीपक है और मेरे मार्ग का उजियाला है। तेरा वचन मेरे पाँव के लिए दीपक है।
28 सितंबर, पहला पाठ, अय्यूब नबी का ग्रंथ, अध्याय नौ, पद संख्या एक से बारह, चौदह से सोलह। मैं निश्चित रूप से जानता हूँ कि तुम लोगों का कहना सच है। मनुष्य अपने को ईश्वर के समान निर्दोष प्रमाणित नहीं कर सकता। यदि वह ईश्वर के साथ बहस करना चाहेगा तो ईश्वर हजार प्रश्नों में एक का भी उत्तर नहीं देगा। ईश्वर सर्वज्ञ और सर्वशक्तिमान है। कौन मनुष्य उसका सामना करने के बाद जीवित रहा? ईश्वर पर्वतों को अचानक हटाता और अपने क्रोध में उलट देता है। वह पृथ्वी को उसके स्थान से खिसकाता और उसके खंभों को हिला देता है। वह नक्षत्रों को ढांकता और उसके आदेश पर सूर्य दिखाई नहीं देता। वह अकेला ही आकाश फैलाता और समुद्र की लहरों पर चलता है। उसने सप्तऋषि, मृग, कृतिका और दक्षिण नक्षत्रों की सृष्टि की है। वह महान एवं रहस्यमय कार्य संपन्न करता और असंख्य चमत्कार दिखाता है। वह मेरे पास आता है और मैं उसे नहीं देखता। वह आगे बढ़ता है और मुझे इसका पता नहीं चलता। जब वह कुछ ले जाता है तो कौन उसे रोकेगा? मैं उसको कैसे जवाब दे सकता हूँ? मुझे उससे बहस करने को शब्द कहाँ से मिलेंगे? यदि मेरा पक्ष न्याय संगत है तो भी मैं क्या कहूँ? मैं केवल दया याचना ही कर सकता हूँ। यदि वह मेरी दुहाई का उत्तर देता तो मुझे विश्वास नहीं होता कि वह मेरी प्रार्थना पर ध्यान देता है। ये प्रभु की वाणी है।
ईश्वर को धन्यवाद।
भजन अनुवाक्य। प्रभु, मेरी प्रार्थना तेरे पास पहुँचे। प्रभु, मेरी प्रार्थना तेरे पास पहुँचे। प्रभु, मैं दिन भर तुझे पुकारता हूँ, मैं तेरे आगे हाथ पसारे रहता हूँ। क्या तू मृतकों के लिए चमत्कार दिखाएगा? क्या मृतक उठकर तेरी स्तुति करेंगे? अनुवाक्य।
प्रभु, मेरी प्रार्थना तेरे पास पहुँचे।
क्या कब्र में तेरे प्रेम की चर्चा होती है? अधोलोक में तेरी सत्य प्रतिज्ञता का बखान होता है? क्या मृत्यु की छाया में लोग तेरे चमत्कार, विस्मृति के देश में तेरी न्यायप्रियता जानते हैं? अनुवाक्य।
प्रभु, मेरी प्रार्थना तेरे पास पहुँचे।
प्रभु, मैं तुझे पुकारता हूँ, प्रातःकाल मेरी प्रार्थना तेरे पास पहुँचती है। प्रभु, तू मेरा त्याग क्यों करता है? तू मुझसे अपना मुख क्यों छिपाता है? अनुवाक्य।
प्रभु, मेरी प्रार्थना तेरे पास पहुँचे।
जय घोष, हालेलुया। अनुवाक्य।
हालेलुया।
मैं हर वस्तु को कूड़ा समझता हूँ, मैं मसीह को प्राप्त करूँ और उनके साथ पूर्ण रूप से एक हो जाऊँ। अनुवाक्य।
हालेलुया।
हालेलुया।
पवित्र सुसमाचार संत लूकस के अनुसार अध्याय नौ पद संख्या सत्तावन से बासठ तक। ईसा अपने शिष्यों के साथ यात्रा कर रहे थे कि रास्ते में ही किसी ने उनसे कहा, आप जहाँ कहीं भी जाएँगे मैं आपके पीछे पीछे चलूँगा। ईसा ने उसे उत्तर दिया, लोमड़ियों की अपनी मांदें हैं और आकाश के पक्षियों के अपने घोंसले, परंतु मानव पुत्र के लिए सिर रखने को भी अपनी जगह नहीं है। उन्होंने किसी दूसरे से कहा, मेरे पीछे चले आओ। परंतु उसने उत्तर दिया, प्रभु, मुझे पहले अपने पिता को दफनाने के लिए जाने दीजिए। ईसा ने उससे कहा, मुर्दों को अपने मुर्दे दफनाने दो, तुम जाकर ईश्वर के राज्य का प्रचार करो। फिर कोई दूसरा बोला, प्रभु, मैं आपका अनुसरण करूंगा, परंतु मुझे अपने घर वालों से विदा लेने दीजिए। ईसा ने उससे कहा, हल की मूठ पकड़ने के बाद जो मुड़कर पीछे देखता है वह ईश्वर के राज्य के योग्य नहीं। यह प्रभु का पवित्र सुसमाचार है।
क्रिस्त की जय।